हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे ढाबा स्टाइल छोले। ये छोले आपके उसी प्रकार बनकर तैयार होंगे जिस प्रकार ये ढाबे में बनकर तैयार होते हैं। तो इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है तो हम पहले इसके बारे में जान लेंगे। सबसे पहले चाहिए हमें एक पैन और इस पैन में हमने ऐड कर दिया है एक गिलास पानी और इसी के साथ हम दो छोटे चम्मच इसमें ऐड कर देंगे चाय पत्ती और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। चाय पत्ती को हमें अच्छे से उबाल लेना है। जिस प्रकार हम चाय बनाते हैं, चाय बनाते समय हम इसे अच्छे से उबाल लेते हैं तो उसी प्रकार हमें इसे उबाल लेना है और इस प्रकार एक चम्मच की सहायता से इसे चला लेंगे। जब ये उबल जाए तो गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है और इसे थोड़ा ठंडा होने देना है। चाय पत्ती यहाँ पर हमारी उबल चुकी है और गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पर बंद कर दिया है और यहाँ पर हमने छोले लिए हैं। ये छोले हमने रात भर भिगो के रख दिए थे और अब हमने इन्हें वॉश कर लिया है। अब हमने लेना है एक कुकर और कुकर में इन्हें ऐड कर लिया है और चाय पत्ती का जो पानी है वो हमें इसमें छान कर ऐड कर देना है। और अगर आपको पानी कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा नॉर्मल पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगभग आधा गिलास नॉर्मल पानी भी इसमें ऐड कर दिया है। और इसी के साथ अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा प्याज का दाना, जिसे हमने काटा नहीं है। इसी प्रकार आपने इसे ऐड कर देना है और इसी के साथ हमने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं दो टमाटर। और अब इसी के साथ हमने इसमें दो तेज पत्ते डाल दिए हैं और साथ में एक दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची और स्वाद के अनुसार इसमें हमने नमक ऐड कर दिया है और इसे हमने कवर करके रख दिया है। अब हम इसे गैस पर रख देंगे और फुल फ्लेम में एक सीटी आने देंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। लगभग पंद्रह मिनट तक इसे लो फ्लेम पर पका लेंगे। पंद्रह मिनट पकने के बाद गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है। कुकर से प्रेशर निकल चुका है और हमने इसका कवर खोल दिया है और इसके बाद हमने इसे एक छलनी में निकाल लिया है, जो हमने यहाँ पे दालचीनी ली थी और साथ में एक बड़ी इलायची ली थी और दो दाने टमाटर के थे और साथ में प्याज था। इन्हें एक छलनी में हमने डाल दिया है और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड कर देंगे थोड़े से इसमें छोले और इन्हें ले जाते हैं मिक्सी जार की ओर। यहाँ पर हम इसे ग्राइंडर जार में ऐड कर देंगे और इसी के साथ यहाँ पर हमने लिए हैं थोड़े से हरा प्याज और साथ में दो अदरक के टुकड़े और आठ से दस कलियाँ लहसुन की। अब हम ऐड कर देंगे इसमें मसाले। यहाँ पर हमने डाल दी है एक चम्मच हल्दी और एक फुल चम्मच हमने ऐड कर दिया है इसमें धनिया पाउडर और स्वाद में के लिए हमने इसमें ऐड कर दिया है छोले मसाले और इसी के साथ तीन मिर्च ऐड करके इसे पीस लिया है और गैस पर हमने रख दिया है एक पैन और पैन में हमने लगभग तीन चम्मच ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल को हमें गरम कर लेना है। ऑयल यहाँ पर गरम हो चुका है। अब ऐड कर देंगे इसमें मसाले जो हमने अभी बनाए हुए थे और इसे इस प्रकार चला लेंगे ताकि जो मसाले हैं वो तली पर ना चिपके और गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। लो फ्लेम पर हमें इसे पका लेना है और इसे हम कवर कर कर भी पका सकते हैं। तो इस प्रकार हम इसे चलाते रहेंगे। मसाले हमारे भुनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो छोले हमने पका लिए थे उसे हमें ऐड कर लेना है और इस प्रकार इसे अब चला लेना है और गैस की फ्लेम को हमें हाई कर लेना है। हाई फ्लेम पर इसे अच्छा सा उबाल लेंगे और इसके उबलने का इंतज़ार करेंगे। छोले यहाँ पर उबलने शुरू हो गए हैं। तो इस प्रकार यह रेसिपी हमारी बन चुकी है। तो आप इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं और रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो इस प्रकार ढाबा स्टाइल छोले बिल्कुल तैयार हैं और आप इसे गार्निश करने के लिए इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। Thank you.